हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को angel one ऐप से एक साथ stop loss order, target order और आपका लिमिट ऑर्डर एक साथ मार्केट पे एक ही टाइम पे कैसे प्लेस करते हैं वो आज मैं आप लोगों को लाइव बताने वाला हूं और लाइव सिखाने वाला भी हूं। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो पे आप लोगों को अंत तक बने रहना है। तो चलिए गाइस हम बिना किसी देरी के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेल, जैसे ही आप अपने ऐप को लॉगिन करेंगे आप लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। ध्यान रखिएगा ये प्रोसेस मैं आप लोगों को इंट्राडे पे करके दिखा रहा हूं, यही प्रोसेस आप लोग ऑप्शंस पे भी कर सकते हैं। ओके, तो अगर आप लोग को क्वेश्चन आता है, आप लोग को क्वेरी आता है कि यह प्रोसेस आप ऑप्शंस पे करके भी दिखाइए, तो उसके लिए भी मैं रेडी हूं, लेकिन इस वीडियो पे मैं सिर्फ इंट्राडे के लिए ये प्रोसेस करके दिखाऊंगा। ओके, तो देखिए बेसिकली दो प्रोसेस है, stop loss order, target order और लिमिट ऑर्डर एक साथ लगाने का। तो आज के वीडियो पे मैं पहला प्रोसेस बताने वाला हूं जिसको हम कहते हैं रोबो ऑर्डर। रोबो ऑर्डर के थ्रू आपका stop loss order, target order और आपका लिमिट ऑर्डर एक ही साथ एक ही टाइम पे प्लेस होगा। और अगले जो वीडियो है उस पे मैं ऑप्शंस पे stop loss order, target order और मार्केट ऑर्डर एक साथ कैसे लगाते हैं वो सिखाऊंगा दूसरे प्रोसेस पे। ओके, तो चलिए आज हम रोबो ऑर्डर के थ्रू ये तीनों को एक साथ कैसे प्लेस करते हैं वो हम सीखते हैं। ओके, तो देखिए ये प्रोसेस आपको अप्लाई करने के लिए आपको कोई स्टॉक सर्च करना होगा, ठीक है। तो ये आपको सिंपल सर्च बार पे जाना है और यहाँ कोई स्टॉक सर्च कर देना है, ठीक है। तो ये हम सर्च बार पे आ गए और यहाँ हम एक स्टॉक सर्च कर देते हैं। कहाँ पे सर्च करेंगे हम? स्टॉक यहाँ पे सर्च करेंगे। ओके, तो यहाँ हम लेट सपोज टाटा स्टील पे अपना रोबो ऑर्डर लगाना चाहते हैं। रोबो ऑर्डर यानी कि stop loss order, target order और आपका लिमिट ऑर्डर। ओके, तो यहाँ हम स्टॉक सर्च कर देते हैं टाटा स्टील। ये हमने टाटा स्टील सर्च कर दिया और ये जो पहले नंबर का स्टॉक है इसी को आपको सिंपल क्या करना है, क्लिक करना है। तो ये मैंने इसको क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, आपको सिंपल बाय के ऑप्शंस को क्लिक करना है, क्योंकि इस वीडियो पे हमारा व्यू है बाइंग के साइड का, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, सिंपल बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर रहे हैं। ओके, बाय के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद यहाँ हम एक ऑप्शंस क्लिक कर दिए, इंट्राडे का हमने कर दिया। ओके, क्योंकि हम इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको नंबर्स ऑफ शेयर्स, आप कितना शेयर्स बाय या सेल करना चाहते हैं, तो अभी हम चीजें सीख रहे हैं इसलिए हम एक शेयर के साथ यहाँ ट्रेड करना चाहते हैं। उसके बाद आप ये देख पा रहे हैं आपको स्मार्ट ऑर्डर का ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। बस आपको इसी को सिंपल क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हल्का सा नीचे स्लाइड करेंगे, ये आप देख पा रहे हैं आपको रोबो ऑर्डर का ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा होगा।
बस आपको इसी को क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये आप देख पा रहे हैं आपके पास दो ऑप्शंस ओपन हो गया, stop loss order का और आपका Target order का। तो यही हम चीजें सीखने वाले थे कि stop loss order, target order और आपका लिमिट ऑर्डर एक साथ आपको कैसे प्लेस करना होता है, यही हम सीख रहे हैं, ठीक है। और ये आप देख पा रहे हैं हमारे पास ये तीनों ऑर्डर ओपन हो गया। हम्म, अब पहले हम एक काम करते हैं, हम यहाँ अपना मनपसंद ऑर्डर लगाते हैं, हम लिमिट ऑर्डर पर ट्रेड करेंगे। ध्यान रखिएगा, रोबो ऑर्डर का यूज आप मार्केट ऑर्डर पे नहीं कर सकते। रोबो ऑर्डर का यूज आपको ओनली लिमिट ऑर्डर पे ही करना है। अब ये लिमिट ऑर्डर और ये मार्केट ऑर्डर क्या होता है, इससे रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाया हुआ है, वो वीडियो आपको जा करके देखना होगा, तो अब आप समझ जाएंगे लिमिट और मार्केट में क्या डिफरेंस है। ओके, तो अभी मैंने आपको बताया कि इसका यूज आप लोग लिमिट ऑर्डर पे करेंगे। ओके, तो लिमिट ऑर्डर यानी कि आपका मनपसंद ऑर्डर, आप अपने प्राइस पे एंट्री करेंगे। ओके, तो अभी मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है, एक सौ उनसठ रुपया पैंसठ पैसा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं एक सौ उनसठ रुपया सत्तर पैसा, ये लाइव चल रहा है गाइस, ठीक है। हाँ, अब हम अपने प्राइस पे एंट्री करना चाहते हैं तो हम लेट सपोज यहां से एक रुपया डेढ़ रुपया नीचे एंट्री करना चाहते हैं, यानी कि वन फिफ्टी एट, एक सौ अंठावन रुपए के रेंज पे हम लोग एंट्री करना चाहते हैं, ठीक है। एक सौ अंठावन रुपए के रेंज पे हम लोग एंट्री करना चाहते हैं। यहां से दो रुपए नीचे हम अपना क्या लगाना चाहते हैं, stop loss order, यानी कि एक सौ छप्पन हो जाएगा। और यहां से हम चार रुपए ऊपर अपना Target लगाएंगे, यानी कि एक सौ पैंसठ का हमारा Target हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? हम एक सौ अंठावन के रेंज पे एंट्री करेंगे। ओके, यहां से दो रुपए नीचे यानी कि एक सौ छप्पन के रेंज पे हमारा stop loss order और एक सौ पैंसठ के रेंज पे हमारा Target order. या तो हमारा दो रुपए का stop loss order जाएगा या तो हम चार रुपए कमाएंगे। तो इसको हम कहते हैं रिस्क और रिवॉर्ड। हम रिस्क और रिवॉर्ड मैनेज करते हुए अपने stop loss order और अपना Target order लगा रहे हैं। तो चलिए हम लगा देते हैं, बैक करते हैं, हल्का सा नीचे स्लाइड करते हैं और यहां हमने कहा था एक सौ छप्पन के रेंज पे अपना stop loss order और एक सौ पैंसठ के रेंज पे हमारा Target order, ठीक है। अब देख लेते हैं एक बार और थोड़ा सा। देखिए मैंने एक सौ अंठावन के रेंज पे एंट्री करना है, मुझे एक सौ छप्पन का stop loss order चाहिए और एक सौ पैंसठ का मुझे Target order चाहिए। अब आपको इधर कुछ भी नहीं करना है, सिंपल प्लेस बाई ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इसको क्लिक कर देते हैं, उसके बाद कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक कर देते हैं। देखिए आपको ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो गया, ये आपका ओपन पे आपको ऑर्डर शो करेगा, ये आप देख पा रहे हैं, है ना। अभी मार्केट का प्राइस क्या चल रहा है, एक सौ उनसठ रुपया पचपन पैसे मार्केट का प्राइस चल रहा है। और हमको कौन से रेंज पे एंट्री करना है, हमको एक सौ अंठावन के रेंज पे एंट्री करना है। तो जैसे ही प्राइस नीचे गिर के एक सौ अंठावन के रेंज पे आ जाएगा, हमारा ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो जाएगा और साथ ही साथ हमारा एक सौ छप्पन के रेंज पे stop loss order और एक सौ पैंसठ के रेंज पे हमारा Target order मार्केट पे लग जाएगा।
ठीक है, तो बेसिकली ये प्रोसेस होता है गाइस आपका stop loss order और आपका target order मार्केट पे प्लेस करने का। बड़ा आसान है, एक दो बार ये वीडियो और देखिए, एक दो बार और समझिए, आप लोगों को क्लियर समझ आ जाएगा। ठीक है, और ये आपका पहला प्रोसेस है। इस टाइप से आप पहला प्रोसेस यूज करके stop loss order और Target order लगा सकते हैं। आप लोगों का दूसरा जो प्रोसेस है उसको मैं नेक्स्ट वीडियो पे कवर करूंगा, ऑप्शंस वाला वीडियो बनाऊंगा ना, उस पे मैं आप लोगों को सिखा दूंगा। ठीक है,
अब गाइस अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरे रेंज पे तो मार्केट आ नहीं रहा है, क्या मैं इसको मॉडिफाई कर सकता हूं या क्या मैं इसको कैंसिल कर सकता हूं, तो हाँ, आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं या आप इसको कैंसिल भी कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो आपका ऑर्डर लगा है ना, ये ऑर्डर लगा है, इसी को आपको सिंपल क्लिक करना है। ये क्लिक कर दिए, क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको ये कैंसिल के ऑप्शंस को क्लिक करना है। कैंसिल के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। अगर आपको मॉडिफाई करना है तो ये एडिट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, तो यहां से आप एडिट कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी मैं ये चाहता हूं कि इसको कैंसिल करना, तो आपको सिंपल कैंसिल के ऑप्शंस को क्लिक करना है या इसके ऑप्शंस को क्लिक करना है। देखिए आपका जो है ऑर्डर कैंसिल हो गया। ठीक है, तो इस टाइप से आप कैंसिल भी कर सकते हैं और इस टाइप से आप एडिट भी कर सकते हैं। तो गाइस मैं इस टाइप के वीडियोस बनाता हूं, तो अगर आप लोग इस टाइप के वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमको मोटिवेट करें। ओके, तो चलिए बाय बाय, टेक केयर, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए बाय।